डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन क्लास प्रतियोगिता संसार में। आज का हमारा अध्ययन विषय है ग्रामीण अधिवास भूगोल यानी कि rural settlement geography, और इसमें हमारा जो अध्ययन टॉपिक है वो है अधिवास भूगोल का अर्थ, परिभाषा एवं विषय क्षेत्र अथवा अधिवास भूगोल की प्रकृति। इस टॉपिक में हम अधिवास भूगोल की सामान्य परिचय, अर्थ, परिभाषा एवं विषय क्षेत्र का क्रमवार अध्ययन करेंगे। सबसे पहले अध्ययन करते हैं सामान्य परिचय का। तो जो अधिवास भूगोल है ये भूगोल की एक नवनिर्मित शाखा है जिसका विकास जो है वर्तमान में ही हुआ है। अधिवास भूगोल का अध्ययन जो है वो हम मानव भूगोल के अंतर्गत करते हैं। जैसे कि सबसे पहले क्या किया गया, जो भूगोल है, भूगोल को दो वर्गों में बांटा गया, एक है भौतिक और दूसरा है मानव। मानव भूगोल को पुनः कई वर्गों में बांटा गया, जिसमें आपके अधिवास भूगोल, आपके सांस्कृतिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, इस प्रकार से इसको क्या किया गया, पुनः विभाजित किया गया। तो इसी प्रकार क्या है, जो अधिवास भूगोल है यह मानव भूगोल की एक उपशाखा है। ठीक, जो अधिवास भूगोल है इसका विकास एक विज्ञान के रूप में 19वीं शताब्दी में हुआ है और अनेक अन्य जो क्रमबद्ध विज्ञान हैं उन्हीं की तरह भूगोल और मानव भूगोल का सबसे पहले विकास जर्मनी में हुआ और उसी के साथ ही मानव भूगोल की एक शाखा के रूप में अधिवास भूगोल का भी विकास जर्मनी में ही हुआ है। यानी कि अधिवास भूगोल का विकास कहाँ से हुआ, जर्मनी में हुआ है। ठीक, फिर 19वीं शताब्दी के अंतर्गत उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ निन्यानवे में जर्मन विद्वान ओ श्लूटर ने अधिवास भूगोल को एक अलग अस्तित्व प्रदान किया और उसे क्या किया, स्वतंत्र रूप में अधिवास भूगोल के रूप में स्थापित किया। और इसके बाद जो अन्य जर्मन विद्वान वगैरह है, फ्रांसीसी विद्वान, ब्रिटेन, भारतीय विज्ञान, सभी ने क्या किया, इस क्षेत्र पर अपना योगदान दिया। वर्तमान में देखें तो अधिवास भूगोल के जो अध्ययन है इस पर बहुत ही अधिक क्या दिया गया, बल दिया गया, जिसकी वजह से ये जो अधिवास भूगोल है यह वर्तमान में स्वतंत्र रूप में स्थापित हो चुका है। अधिवास भूगोल में ग्रामीण अधिवास और नगरीय अधिवास, इसकी उत्पत्ति, उसकी संरचना, स्थिति, समस्या, समाधान सभी का हम लोग क्या करते हैं, कंप्लीट विश्लेषण करते हैं। तो ये हो गया इसका सामान्य परिचय। अब हम अध्ययन करते हैं इसके अर्थ का। तो अधिवास भूगोल के अर्थ परिभाषा को समझने से पहले हमें अधिवास किसे कहते हैं इसको समझना होगा। तो पहले अधिवास समझ लेते हैं, इसके बाद इसके अर्थ परिभाषा को। ठीक, अधिवास क्या होता है, ये एक प्रकार से भवनों एवं घरों का समूह होता है, इसको सुधार लेंगे, ये घरों का समूह है, ठीक है। भवनों एवं घरों के समूह होते हैं जहाँ पर विभिन्न जाति वर्ग, संप्रदाय, अलग अलग आर्थिक स्तर के लोग, जातियाँ, ये सभी निवास करते हैं और आपस में क्या करते हैं, आदान प्रदान करते हैं, यानी कि क्रियाएँ करते हैं। ये होता है अधिवास, ठीक, इसको सुधार लेंगे भाई। फिर क्या है, एक परिभाषा देख लेते हैं अधिवास की, फिर हम अध्ययन करेंगे अधिवास भूगोल के। फ्रिंच एवं त्रिवार्था के अनुसार, उनके अनुसार जनसमूह की एक ऐसी विशिष्ट बसाव इकाई से है जहां लोगों के जीवन यापन हेतु कई सुख सुविधाएं जैसे सड़क, गृह, इसको भी सुधारेंगे, ये गृह है, टाइपिंग मिस्टेक हो गया है थोड़े से, गृह इत्यादि मौजूद होते हैं। यह इकाइयाँ भिन्न भिन्न आकार वाले होते हैं, यानी कि जो घर वगैरह है, सड़क वगैरह है, पगडंडी वगैरह है, अनेक प्रकार की जो उनकी विशेषताएं हैं वो सभी अलग अलग होती है। यानी कि इनके कहने का मतलब क्या है, ये एक गृह और सड़कों के बसाव समूह का इकाई है जिसमें क्या करते हैं लोग जीवन यापन करते हैं, उनकी जो व्यवस्थाएं होती है उनमें विभिन्नता होती है। ये हो गया अधिवास का अर्थ और उसका परिभाषा। अब हम अध्ययन करते हैं अधिवास भूगोल का अर्थ एवं परिभाषा। तो कई भूगोलविदों ने अधिवास भूगोल को परिभाषित करने का प्रयास किया है, जो कि कुछ प्रमुख है उसको हम यहाँ पर प्रस्तुत किए हैं। एग्जाम के टाइम आपको जो सरल रखे लगे उनमें से लगभग चार पांच आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। पहले हम अध्ययन करेंगे सेव कोहन के अनुसार। उनके अनुसार अधिवास भूगोल उन सुविधाओं से जुड़ा है जिन्हें मानव ने किसी क्षेत्र को अधिकृत करने की प्रक्रिया में बनाया है। यानी कि अधिवास भूगोल क्या है, एक सुविधा से जुड़ा हुआ है, और वो सुविधा कौन सी है, मानव क्या करते हैं किसी क्षेत्र को अपने अधिकार में करने के प्रयास से वहाँ पर क्या करते हैं अपना निवास स्थान या कुछ सुविधाएं बनाती है। इसी को क्या कहा है एफ सी कोहन ने, अधिवास भूगोल कहा है, या उसका अध्ययन करते हैं वो क्या है, अधिवास भूगोल है। फिर है प्रसिद्ध जर्मन भूगोलविद ओ श्लूटर के अनुसार, जिन्होंने अधिवास भूगोल को स्वतंत्र रूप प्रदान किया, उनके अनुसार क्या है ये अध्ययन करते हैं। अधिवास भूगोल मानव स्थल के निवास संबंधों का अध्ययन करता है, यानी कि जहाँ पर मानव निवास करता है उस स्थल का अध्ययन करता है, उससे संबंधित जानकारी का अध्ययन करता है, जिसमें उनके जो गृह है, नगर है, ग्राम है, इसके अलावा उनके ग्राम के जो गृह है या घर है उसके समूह और संपूर्ण जो अधिवास तंत्र है उनकी ज़्यादा महत्व है, उन सभी की विशेषता का अध्ययन करते हैं। फिर है जी टी जॉर्डन के अनुसार, उनके अनुसार अधिवास भूगोल सांस्कृतिक भूदृश्य की आकृति का अध्ययन है। अब ये क्या होता है सांस्कृतिक भूदृश्य, मतलब किसी निश्चित क्षेत्र में मानव और उनके द्वारा की गई क्रियाओं का जो प्रतिदर्श बनता है या प्रतिरूप बनता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सांस्कृतिक भूदृश्य बोलते हैं। यानी कि मानव और जो वातावरण का क्या है अंतर संबंध है वो क्या होता है, सांस्कृतिक भूदृश्य होता है। इसका अध्ययन हम लोग किसमें करते हैं, अधिवास भूगोल में करते हैं। फिर क्या है, के एच स्टोन के अनुसार, उनके अनुसार अधिवास भूगोल उन भवनों के वितरण का उल्लेख एवं विश्लेषण है जिसके माध्यम से लोग अपने को भूमि से संबंध करते हैं। यानी कि अधिवास भूगोल क्या है, एक प्रकार के जो भवन है उनके वितरण है, उनकी विशेषता विश्लेषण है, उसके माध्यम से लोग क्या करते हैं, अपने को भूमि से संबंधित करते हैं, उनका अध्ययन करता है ये ये कहा है। फिर अगला परिभाषा देख लेते हैं एस सी चटर्जी के अनुसार। उनके अनुसार अधिवास भूगोल मानव निर्मित अधिवासों की जो आकृति है, आकार है, प्रकार है, उनसे जुड़ी ऐतिहासिक विकास है, इन सभी की खोज करते हैं, उनका अध्ययन करता है। फिर है रामलोचन सिंह के अनुसार तो अधिवास भूगोल भूमि पर मानव अधिग्रहण की विधि से निर्मित सुविधाओं जैसे कि गृह है, राजमार्ग है, अन्य प्रकार के खेत वगैरह है, उन सभी का अध्ययन करता है, उनके समूहों पर विचार करता है। फिर क्या है जी एस गोसल के अनुसार, तो ये जो प्रोफेसर गोसल है उनके अनुसार अधिवास भूगोल बसाव प्रक्रमों यानी कि बसाव के जो कारक है या तत्व है उनके साथ साथ ही भूतल पर उनकी जो अभिव्यक्ति में मिलने वाली विभिन्नताएँ हैं उनसे जुड़ी हुई सभी बातों का अध्ययन करता है। ठीक, अगला परिभाषा है आर सी शर्मा के अनुसार। उनके अनुसार अधिवास भूगोल का लक्ष्य अधिवासों के आकार, आकृति, प्रकार, उनके और मानव अधिवासों के प्रादेशिक संबंधों का अध्ययन करता है, साथ ही उनके वितरण एवं विकास प्रतिरूप की भी खोज करना है। इन सभी का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। ये हो गया उसकी परिभाषाएँ, यानी कि अधिवास भूगोल में हम किसका अध्ययन करते हैं, मानव और उनके मानव द्वारा निर्मित की गई विभिन्न प्रकार की जो विशेषताएँ हैं, उनके गृह है, सड़क वगैरह है, नाले वगैरह है, इन सभी की जो विशेषता है और उनसे संबंधित जो अधिवासों के समूह हैं और उनकी जो समस्याएँ हैं, योजनाएँ हैं, उन सभी का अध्ययन हम लोग इसके अंतर्गत करते हैं। फिर लास्ट परिभाषा है भौगोलिक परिषद शब्दकोश के अनुसार या परिभाषिक शब्दकोश के अनुसार। इसमें एच डी मौर्य और आर एन सिंह इन्होंने अधिवास भूगोल को परिभाषित किया है कि अधिवास भूगोल मानव की एक विशेष शाखा है, सॉरी मानव भूगोल की एक विशेष शाखा है जिसमें अधिवासों का विकास एवं उत्पत्ति, अवस्थिति प्रतिरूप, प्रकार्यों, आकार की तथा स्थानिक संगठनों एवं विद्वानों का व्यवस्थित वितरण या विवरण प्रस्तुत करता है। यानी कि इन्होंने क्या कहा है, अधिवास भूगोल को मानव भूगोल की एक शाखा, यहाँ पर मानव भूगोल लिख लेंगे, भूगोल के एक विशेष शाखा के रूप में अध्ययन किया है जिसके अंतर्गत हम लोग अधिवास की जो उत्पत्ति, विकास, प्रतिरूप, प्रकार, आकार की, उनके संबंधित संगठन, उनसे संबंधित जो विद्वान, उनकी समस्या, नियोजन सभी का अध्ययन करते हैं। ये है, ये तो हो गया अर्थ परिभाषा। अब हम उसका विषय क्षेत्र का अध्ययन कर लेते हैं।
तो अनेक विद्वानों ने जो अधिवास भूगोल की विषय क्षेत्र है या अध्ययन क्षेत्र है, इसके अंतर्गत ग्रामीण और नगरीय अधिवास दोनों को सम्मिलित किया गया है, ठीक। लेकिन कई विद्वानों ने इसे केवल ग्रामीण अधिवास के अध्ययन तक ही क्या रखा गया है, सीमित रखा है। तो इसमें जो अधिवास भूगोल के इसके अंतर्गत हम मुख्य रूप से ग्रामीण और नगरीय अधिवास दोनों का अध्ययन करना उचित समझेंगे, ठीक है। लेकिन वास्तव में जो कुछ विद्वान मानते हैं वो क्या मानते हैं, अधिवास भूगोल को ग्रामीण अधिवास के रूप में या उसके पर्यायवाची के रूप में मानते हैं। चलो अब इसकी हम लोग विषय क्षेत्र का अध्ययन कर लेते हैं। आधुनिक समय में अधिवास भूगोल के अंतर्गत जिन पक्षों का हम लोग अध्ययन कर सकते हैं या किया जाता है वो इस प्रकार से है, इसका अध्ययन कर लेते हैं। पहला क्या है, अधिवास भूगोल की प्रकृति है। अब इसमें हम लोग क्या अध्ययन करेंगे, अधिवास भूगोल की प्रकृति में इसमें हम अध्ययन करेंगे अधिवास का जो अर्थ है, उसका परिभाषा है, उसका विकास है, उसका विषय क्षेत्र है, अन्य विषयों से उसके क्या संबंध है, उसमें कौन कौन से अध्ययन की विधियां या उपागम का प्रयोग किया जा रहा है, इसका हम अध्ययन अधिवास भूगोल की प्रकृति में करेंगे। फिर है अधिवास भूगोल की उत्पत्ति एवं विकास। इसमें हम लोग क्या अध्ययन करेंगे, जो अधिवास है उसकी बसाव प्रक्रिया, भूधारण, भूमि उपयोग, स्थल स्थिति, अधिवास विसरण, क्रमागत अधिग्रहण इत्यादि, इन सभी का हम लोग अध्ययन करेंगे, ठीक। फिर है अधिवासों की उत्पत्ति एवं विकास का, ये हो गया टॉपिक। अगला है अधिवासों की आकार की का। अधिवास के आकार के मतलब अधिवास के अलग अलग आकार के होता है, कुछ भौतिक आकार की, कार्यात्मक आकार की, सामाजिक आकार की, इस प्रकार से वो बटा हुआ रहता है। भौतिक आकार की में हम लोग क्या अध्ययन करेंगे, जो अधिवास है या गांव है उसकी आंतरिक बनावट किस प्रकार से है, उसकी विन्यास यानी कि निर्माण कैसी हुई है, उनकी क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर विस्तार कैसा है, इसका अध्ययन करेंगे। फिर आता है कार्यात्मक आकार की यानी कि कार्यात्मक स्वरूप, तो उसमें उस क्षेत्र की कार्य प्रणाली कैसी है, प्राथमिक है, द्वितीयक है, तृतीयक है, उस क्षेत्र में सेवा का निर्धारण केंद्र कैसा है, उनका पदानुक्रम और वितरण प्रतिरूप कैसा है, इसका अध्ययन करेंगे। फिर है सामाजिक आकार की, इसके अंतर्गत हम लोग उस गांव की या किसी भी क्षेत्र की सामाजिक बनावट का अध्ययन कर, जिसमें वहाँ के जाति, धर्म, भू स्वामित्व, व्यवसायिक शिक्षा, स्वास्थ्य तथा अन्य तथ्य, इन सभी के अध्ययन के साथ साथ ही जनांकिकी बनावट जैसे कि आयु, लिंग, मृत्यु दर, शिक्षा, जन्म दर, प्रवास, इन सभी का अध्ययन करती है। ये होता है ग्रामीण अधिवास के आकार की या अधिवासों के आकार की। फिर है अधिवासों का स्थानिक प्रतिरूप, यानी कि ये क्या होता है, जो अधिवास है उसकी अवस्थिति, उसका आकार, वितरण, अंतरण, विश्लेषण, आकृति, प्रादेशिकरण, ये सभी इसके स्थानिक प्रतिरूप के अंतर्गत हम करते हैं। किसी भी अधिवास है जैसे कि आप ही के गाँव को लीजिए तो उसकी अवस्थिति कैसी है, वह कौन सा आकार का है, उसके वितरण प्रतिरूप अक्षांश देशांतर कैसा है, उसके अंतरण यानी कि गांव में जो घर बने हैं वो उसमें स्पेसिंग या अंतरण यानी कि दूरी कितनी है, इन सभी का विश्लेषण हम लोग किसके अंतर्गत करते हैं, अधिवासों के स्थानिक प्रतिरूप के अंतर्गत। फिर अगला जो अध्ययन क्षेत्र है वो है अधिवासों का वर्गीकरण। तो अधिवास भूगोल के अंतर्गत हम लोग ये अध्ययन करेंगे कि किस गांव के किस प्रकार के गांव में उनकी आधार है, जैसे कि उत्पत्ति के आधार पर गांव का प्रकार अलग होता है, आकार के आधार पर अलग होता है, अवस्थिति के आधार पर, गृह घनत्व के आधार पर, आकृति प्रकार और समय के आधार पर, इन सभी के आधार पर गांव का जो आकार है या प्रकार है वो अलग अलग होता है। उत्पत्ति के आधार पर देखें तो पहले क्या था, ऐसी अनियोजित था, अभी क्या हो गया, नियोजित नगरों में बसा हुआ है। और फिर सघन अधिवास, विरल अधिवास, अपखंडित अधिवास, इस प्रकार से अलग अलग होते हैं। कच्ची मकान, पक्के मकान, एक मंजिला, बहुमंजिला, इस प्रकार से अधिवास का अलग अलग प्रतिरूप देखने को हमको मिलता है या प्रकार देखने को मिलता है। फिर है ग्रामीण एवं नगरीय अधिवास के प्रकार, उनका वितरण एवं स्वरूप, इसका अध्ययन करेंगे। इसके बाद है अधिवासों की समस्या एवं नियोजन। ग्रामीण अधिवास हो या नगरीय अधिवास हो, दोनों की समस्याएं एवं नियोजन से संबंधित अध्ययन हमें लास्ट में करना होता है। ठीक, तो ये हो गया हम लोग का अधिवास भूगोल का अर्थ, परिभाषा, विषय क्षेत्र और उसका प्रकृति का अध्ययन। तो आज की क्लास इतना ही, बाकी की क्लास कल हम करेंगे।